असलाम लेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लासिक्स आज हम मैध का चैप्टर नम्बर थर्ड करेंगे और इसका नाम क्या है फेक्टर्स एंड मुल्टिप्लाइज एक्सराइज 3.1 3.1 का कॉस्टर नम्बर फर्स्ट है राइट आल दा फेक्टर्स ऑफ इच ऑफ दा फॉल आता है सेवन के टेबल में आता है और 21 21 के डेबल में में just 219 अपने ही टेबल में आता है अब हम कैसे बताएंगे कि कैसे सोल्व होगा अगर हम 21 का टेबल जो है वह बाद तक पढ़ेंगे तो क्या आजाएगा 21 जैसे के 21 मृटिप्लाइज 1 21 का का टेबल कहा तक किसका थीक है अब हम क्या करेंगे 3 हम सैंट तक पढ़ेंगे 3 रिके टेबल harmonious थारी पर क्या आजाएक 21 इस तरह 7 के टेबल में भी 21 आता है इस तरह 7 जो है वो भी एक फैक्टर बनगा किसका 21 का 1 3 7 21 आर आल दा फैक्टर्स ओफ 21 ठीक है कुस्टन सौर्व हो गया जस्ट इतना अब हम क्या करेंगी कुस्टन नबर 2 क्या है 36 फैक्टर्स ओफ 36 इसके फैक्टर्स क्या है 1 2 3 4 6 9 12 18 36 अब हम मैं आपको यह बताऊंगी कि यह मतलब इसके फैक्टर्स कैसे करेंगे इसको 1 अगर हम 1 का टेबल 36 तक पढ़ेंगे 36 36 multiply 1 इक्वल क्या आजाएगा 36 के इस तरह 36 जो है वो खुद मतलब अपने ही टेबल पर आता है इस तरह 36 भी एक फैक्टर्स बन गया अब हम क्या करेंगे 2 का टेबल पढ़ेंगे 18 तक जब हम 2 का टेबल 18 तक पढ़ेंगे तो क्या आजाएगा 36 टू 18 जार 36 ठीक है जैसे के 1 का टेबल हमने पढ़ा 36 तक तो क्या आगया 36 ठीक है अब हम पढ़ेंगे 2 का टेबल कहां तक 18 तक 2 का टेबल 18 तक पढ़ेंगे टू 18 जार 36 ठीक है अब हम पढ़ेंगे 3 का टेबल किस तक 12 तक जब हम 3 का टेबल 12 तक पढ़ेंगे तो क्या आजाएगा 36 एक यह भी फैक्टर बन गया अब हम 3 का टेबल पढ़ेंगे 9 तक 4 नाइन जार 36 ठीक है इस तरह एक जो है फैक्टर यह भी बन गया 4 का टेबल फैक्टर बन गया अब हम 6 का टेबल 6 तक पढ़ेंगे 6 का टेबल 6 तक पढ़ा तो 36 आगए ठीक है बस हमने यह बताना है कि 36 के फैक्टर कौन कों से है मतलब यह कि 36 किस किस टेबल में आता है तू के टेबल में भी आता है ठीके भी आता है 4 के भी 6 9 12 18 36 एंड कोस्टन नमबर थर्ड एंड फॉर बच्चों आपने खुदी सोल्व करना है जैसे मैंने आपको फर्स्ट वाला और साइकिन वाला कोस्टन सोल्व को है सेम आपने थरी और फॉर वाला जो है वो सोल्व करना है ठीक है